iPhone, iPad, मैकबुक इन तीनों डिवाइसेस को एक ही device रिप्लेस करने वाला है। पता है वो कौन सा है? वो है Apple Vision Pro। मतलब कि अगर आप खुद सोचो, Apple Vision Pro के अंदर आप यहाँ पे कॉल लगा सकते हो, यहाँ पे फेस टाइम कॉल हो सकती है, उसके अंदर कैमराज है, आप उससे थ्री वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। अगर ऑफिस का काम करना है तो मैकबुक की स्क्रीन भी उसे बना सकते हो, एंटरटेनमेंट चाहिए तो बड़ा एक टीवी भी उसको यहाँ पे बना सकते हो। यानी कि Apple के जितने भी डिवाइसेस आते हैं ना, सबको कहीं ना कहीं वो रिप्लेस कर देगा। और ऐसा हो भी क्यों ना, अंदर का हार्डवेयर देखें तो दो आपको हाई रिजोल्यूशन डिस्प्ले देखने को मिलता है जो Apple के किसी भी प्रोडक्ट से ज्यादा है। उस प्रोडक्ट में सबसे ज्यादा कैमरास देखने को मिलते हैं, जितने कैमरास वो अपने iPhone में भी नहीं डालते। यहां तक कि उसका खुद का ओएस है, खुद का ऐप स्टोर है, उसके अंदर iPhone का ऐप, Mac का ऐप, ये सब भी चल सकता है। यहां तक कि उस प्रोडक्ट के अंदर दो दो प्रोसेसर भी लगे हुए हैं, एम टू चिप जो Mac में आती है और एक नई आर वन चिप उन्होंने बनाई है। लेकिन फिर भी जो बैटरी है वो सिर्फ दो घंटे यहां पे चलती है। और Apple ने प्राइस पता है कैसे जस्टिफाई करी है? अगर आप एक सारे प्रोडक्ट्स को मार्केट में लेने जाओगे और घर में अगर होम थिएटर जैसा सेटअप बनाओगे तो सारा खर्चा टेन थाउजेंड डॉलर आ जाएगा और इन सबका मजा सिर्फ थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर में Apple Vision Pro के अंदर आप ले सकते हैं। वेल, Apple यहाँ पे एक बात भूल गई कि Apple Vision Pro को सिर्फ एक बार में सिर्फ एक आदमी यूज कर सकता है, लेकिन बाकी सारे अगर Apple प्रोडक्ट्स अगर कोई लेता है या फिर घर में अगर होम थिएटर भी बनाता है ना, तो सबके साथ यहाँ पे एक मजा ले सकता है। लेकिन एक सवाल आता है, क्या Apple ने सच में इन सारे प्रोडक्ट्स को रिप्लेस करने के लिए Apple Vision Pro को बनाया है? इस बात को समझ लेते हैं। देखो, पिछले कुछ सालों के अगर iPhone की सेल्स या Mac की सेल्स देखोगे ना तो इतनी ज्यादा इंप्रेसिव नहीं है। इस साल जो Mac की सेल्स थी फर्स्ट हाफ 2023 में काफी ज्यादा डाउन थी। iPhone की सेल्स जो ऑल टाइम पीक हुआ करती थी उसको पांच साल से ज्यादा हो चुका है। अब iPhone की सेल्स अब फ्लैट हो चुकी है। इसके अलावा Apple के पास कोई ऐसा प्रोडक्ट भी नहीं है जिसकी सेल्स आगे इंक्रीज होती रहो। तो Apple को तो एक जरूरत थी मार्केट के अंदर एक नया प्रोडक्ट लाने की, और कंपनी ज्यादा प्रोडक्ट बेचेगी, ज्यादा पैसा बनाएगी। और देखो, सिंपल सी बात तो ये कि Apple यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट लाएगी और उसके ऊपर अगर Apple का लोगो होगा तो वो चीज तो मार्केट में बिकेगी। लोग ये नहीं सोचेंगे कि वो प्रोडक्ट की उन्हें जरूरत है या नहीं, लेकिन नया प्रोडक्ट होते ही वो चीज मार्केट में चलती है। लेकिन ये सब कहानी का फर्स्ट हाफ है। चलो एक नया प्रोडक्ट आएगा, कंपनी बेच लेगी। लेकिन पता है Apple Vision Pro एक एआर और वीआर headset है, तो Apple इसके अंदर 2017 से लगातार काम कर रही है और ये Apple के द्वारा बनाया गया सबसे एडवांस प्रोडक्ट है जिसके अंदर आप एआर और वीआर का मजा ले सकते हैं। अब आप खुद ही देखिए Apple को, जैसे कि पहले उसने आईमैक वगैरह बनाए थे तो स्क्रीन को आपकी टेबल के ऊपर ले गए, उसके बाद जब iPhone बनाए तो स्क्रीन आपके हाथ में आ गई, इसके बाद जब Apple वॉच बनाए तो जो स्क्रीन थी वो आपकी रिस्ट के अंदर आ गई। लेकिन Apple Vision Pro में जो स्क्रीन होगी वो आपकी आंखों के सामने आ रही है। और आप खुद ही सोचिए कि किसी भी कंपनी को अगर आपसे ज्यादा पैसा बनाना है तो स्क्रीन आपके जितनी ज्यादा नजदीक रखेगा ना वो उतनी ज्यादा पैसा बनाएगी। मतलब किसी भी कंपनी को अगर एडवर्टाइजिंग अगर अपनी करनी है तो कितना अच्छा हो कि सीधे आपकी आंखों के सामने अपनी एडवर्टाइजिंग करे। ये चीज हो रही है पूरे एआर और वीआर इंडस्ट्री के साथ, और इसलिए हर दूसरी कंपनी आपकी आंखों के सामने एक स्क्रीन लाने के पीछे पड़ी हुई है। और मान लीजिए Apple Vision Pro में चलो इतनी ज्यादा एड्स वगैरह नहीं आते, लेकिन जो सर्विसेज जो एप्स आप यहाँ पे यूज करेंगे उसके लिए तो आपको कहीं ना कहीं फिर से पैसा देना पड़ेगा और इससे Apple और ज्यादा यहाँ पे पैसा बनाएगी। तो बेसिकली आपको ज्यादा सोशली अवेयर करने के बजाय सोशली आइसोलेट कर रही है, यानी कि आपको समाज से अलग करके आपको अपनी ही एक अलग दुनिया में यहाँ पे बिठाने का प्लान बना रही है। लिटरली यही सेम चीज फेसबुक मेटावर्स के साथ ट्राई कर रहा है और Apple अपने Apple Vision Pro के साथ यहाँ पे ट्राई कर रहा है, ताकि लोग उनके ही वर्चुअल वर्ल्ड में रहे, उनके ही वर्चुअल वर्ल्ड में मिले और उसी में ही वो अपनी जिंदगी बिताए। और वहीं बात करूं मैं Apple की, तो इस सबसे ज्यादा रिस्की प्रोजेक्ट है Apple का अभी तक का। मतलब कि आपने एक बात नोटिस करी इसके इवेंट में, पूरे इवेंट के अंदर किसी भी Apple एग्जीक्यूटिव ने इस हेडसेट को नहीं पहना, यहां तक कि खुद टिम कुक ने भी Apple Vision Pro को नहीं वियर किया कहीं पर भी, एक फोटोग्राफ मार्केट में नहीं है। यहां तक कि 2000 लोगों ने wwdc को अटेंड किया था और उसमें से भी कुछ सिलेक्टेड लोगों को इसका डेमो दिया गया था कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में, और किसी को भी अलाउ नहीं था इसकी कोई फोटोग्राफ ले या वीडियो बनाए। तो आप देखेंगे किसी भी यूट्यूबर ने देखा है तो इसकी एक्चुअल यूज करते हुए वीडियो वगैरह यहां पर नहीं डाली कि एग्जैक्टली में प्रोडक्ट है कैसा। और Apple इवेंट के बाहर सिर्फ एक ही ऐसी जगह जहां पे प्रोडक्ट देखने को मिला है और वो है एबीसी न्यूज चैनल अमेरिका, जिसमें गुड मॉर्निंग अमेरिका शो आता है। सिर्फ उसी एक न्यूज चैनल के अंदर इस चीज को दिखाया गया, जिसे शायद टेक वाली जनता यहां पर देखती भी नहीं होगी। बेसिकली Apple दुनिया को यह दिखाना चाहती थी कि इस प्रकार की चीज पे वो काम कर रहे हैं और आने वाली फ्यूचर में कुछ इस टाइप की चीजें आएंगी, और ये देखना चाहते हैं कि पब्लिक का रिसेप्शन यहाँ पे कैसा रहता है, क्योंकि अभी भी Apple को भी ये लगता है कि शायद ये चीज मार्केट में चले नहीं। देखो Apple यहाँ पे बहुत बड़ा गैम्बल यहाँ पे कर रही है, उसने अपने सारी चीजें लगा दी Apple Vision Pro को हिट बनाने के लिए। कुछ महीने पहले की रिपोर्ट ये थी तो कुछ लोगों को इसका हार्डवेयर काफी ज्यादा पसंद आया था, लेकिन प्रॉब्लम थी इसके सॉफ्टवेयर में। कई लोगों का कहना था कि इसके अंदर कोई किलर ऐप नहीं होगी या फिर प्राइस पॉइंट बहुत ज्यादा रहेगा, जिसके कारण वो वैसा इंपैक्ट क्रिएट ना कर पाए जो पहले iPhone ने यहाँ पे कर दिया था। और शायद ये बात Apple को पता है और इसीलिए देखा तो रिसेंटली ये भी लिखा गया कि Apple जो है वो Vision Pro के एक सस्ते वाले वर्जन पर भी यहाँ पे काम कर रही है, इसके साथ ही इसके नेक्स्ट वर्जन पे भी काम कर रही है। क्योंकि ये बात माननी पड़ेगी कि जो Apple Vision Pro है वो अभी भी फर्स्ट जनरेशन का है और जिन लोगों ने उन्हें यूज किया उनका तो कहना था कि एक्सपीरियंस तो काफी अच्छा था, लेकिन बैटरी लाइफ उसकी उतनी अच्छी चलती नहीं है और बैटरी बदलने के लिए पूरे हेडसेट को रीस्टार्ट करना पड़ता है। टेक्नोलॉजी देखा तो शायद अभी तैयार नहीं है और इसे और भी ज्यादा रिफाइनमेंट की जरूरत है और आने वाले मल्टीपल इटरेशन के बाद ये चीज यहाँ पर तैयार होगी। लेकिन सवाल ये आता है कि इस प्रकार के प्रोडक्ट्स पहले से एग्जिस्ट करते थे, A R V R industry पहले थी, लेकिन A R V R headset कभी भी मेन स्ट्रीम नहीं हो पाए क्योंकि आम जनता के लिए कभी भी ज्यादा अपीलिंग नहीं थे, क्योंकि किसी भी नॉर्मल यूजर को समझ में नहीं आए कि इतना बड़ा हेडसेट वो ले क्यों, क्योंकि पहले सिर्फ गेम खेलने के लिए यूज किया जाता था या फिर प्रोफेशनल वर्क के लिए यूज किया जाता था। अब देखना है कि नॉर्मल जनता क्या फ्यूचर में इस तरीके से कनेक्ट होगी कि नहीं होगी, या फिर सब लोग इसे पहनते हुए देखने को मिलेगी कि नहीं मिलेंगे। सिर्फ Apple इकलौती ऐसी कंपनी नहीं होगी, यहाँ पे ऑलरेडी चाइनीज OEM से उनका हार्डवेयर रेडी था, उनको पता था क्या चीज यहाँ पे बनानी है, लेकिन वो वेट कर रहे थे Apple के अनाउंसमेंट का। वो देखना चाहते थे कि Apple कैसे काम करता है, Apple का सॉफ्टवेयर कैसा होता है, यूजर इंटरेक्शन कैसे होता है, ताकि Apple की सारी चीजें वो देखे और उन्हें वो कॉपी करना शुरू कर दे। और आपको मैं बता सकता हूँ, सिर्फ 6-8 महीने रुक जाओ, Apple Vision Pro के चाइनीज नॉक ऑफ है ना, वो आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलते रहेंगे। यहां तक कि गूगल जैसी कंपनी भी काम कर रही है। मतलब कि गूगल ने अपना गूगल ग्लास तो सालों पहले निकाला था, लेकिन इस समय एक अलायंस फॉर्म करी है गूगल, सैमसंग और क्वालकॉम ने, जिसके अंदर वो एक एक्सआर device बनाने वाले हैं। या फिर हो सकता है पूरा एक्सआर प्लेटफॉर्म हो कि यहाँ पे गूगल सॉफ्टवेयर बनाएगी, क्वालकॉम चिप बनाएगा, सैमसंग हार्डवेयर बनाएगा, और ये बिल्कुल वैसे ही मॉडल होगा जैसे मोबाइल फोन का होता है। यानी कि मोबाइल फोन के अंदर क्वालकॉम का प्रोसेसर, एंड्रॉइड का सॉफ्टवेयर, कंपनी अपना हार्डवेयर बनाती है, तो दूसरी कंपनीज के लिए एक बेस तैयार हो जाएगा कि काफी सारी कंपनीज बेस का यूज करके क्वालकॉम की चिप्स और गूगल का सॉफ्टवेयर यूज करके अपने खुद के प्रोडक्ट जल्दी से जल्दी मार्केट में निकाल दे। देखा जाए तो हर एक कंपनी इसके पीछे पड़ी हुई है और हर एक कंपनी आपकी आंखों के सामने अपनी जगह चाहती है। लेकिन सवाल लास्ट में यही आता है, क्या लोग इस चीज को अपनाएंगे? देखो, काम के लिए लोग यहाँ पे पहन सकते हैं, एंटरटेनमेंट के लोग पहन सकते हैं, लेकिन रोजाना की जिंदगी में पहनना ये एक बहुत बड़ी चीज है। मेरे हिसाब से तो एआर ग्लास एक काफी एक अच्छा कंसेप्ट हो सकता है कि जैसा मैंने चश्मा पहन रखा है इसी के अंदर ही कुछ चीजें आ जाए। जैसे कि मान लीजिए मैं अभी आपसे बात कर रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ, तो आंखों के सामने मेरे पूरी स्क्रिप्ट वगैरह आ जाए, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वगैरह आ जाए, तो ये काफी अच्छी चीज होगी यहाँ पे। तो एआर ग्लास वाला फ्यूचर होगा। लेकिन जैसा फॉर्म फैक्टर अभी हम देख रहे हैं या फिर जैसा फ्यूचर Apple या दूसरी कंपनीज दिखा रही है, मैं आपको बता सकता हूं इस टाइप का फ्यूचर तो नहीं होने वाला। फ्यूचर तो कुछ और ही अलग चीज होने वाली है, लेकिन शायद वो चीज के लिए हमें कम से कम 5 साल इंतजार यहाँ पे करना पड़ेगा। बाय the way, ये थी कहानी Apple Vision Pro की। काफी लंबे समय से इसके ऊपर सोच रहा था, रिसर्च कर रहा था, काफी सारे पॉइंट थे, काफी इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन थी, सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.